हलो दोस्ता मेरा नाम में हूले और आपका मेरे चैनल EMS टेकनलोजी पे स्वागत है तो इस वीडियो में हम दिखने जा रहे हैं कि हम एड्रिनों की मदद से एक रोबोटिक काम कैसे बना सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो इस प्रोजेक्ट में हम यूज करने जा रहे हैं एड्रिनो नैनो सर्वो मोटर हन्रेड के टोन और वायर्स प्रोजेक्ट में हम अप्रोजेक्ट में अन्राद्ट के लाग्स तो अभी हम एड्रिनो को प्रोग्राम कर लेते हैं एड्रिनो कोड़ और सर्किट डाइग्राम की डाउन डून लिंक आपको डिस्क्रिप्चन में मिल जाएगी सर्किट डाइग्राम के एल्प से मैंने इसके कनेक्शन कर लिया और चेक कर लिया कि हमारा कोड़ अच्छे से वर्क कर रहा है क्या नहीं तो हमारा कोड़ अच्छे से वर्क कर रहा है तो चलिए अभी हम इससे आम बना लेते हैं तो कंट्रोल आम बनाने के लिए हम PVC केसिंग यूज़ कर रहे है तो लिज़े हमारा कंट्रोल आम तयारे हम इसी तरह से अभी सर्वों भी बना लेते हैं इसके अंदर भी हम PVC केसिंग ही यूज़ करेगे आम बना सके अंदरो करेवा है तो अभी हम सर्वो को उसकी प्लेस पे होल्ड करने के लिए स्क्रूज लगा देते हैं तो अभी हम आम को मू करने के लिए सर्वोहन लगा देते हैं कुछ इस तरह से जिप टाइ को यूज करके मैंने अबजेक्स को होल्ड करने के लिए क्लॉब बना दिया है क्लॉको मैंने आम के एक साइड फिट कर दिया है तो अभी मैंने क्लॉको सर्वो के साथ अटेच कर दिया है ताकि हम इसे अटोमेटिकली कंट्रोल कर सके तो अभी हम बेस के उपर एक सर्वो हन लगा देते हैं कि हम हमारे सर्वाम को लेफ्ट राइट मूँ कर सके तो अभी हम कंट्रोल आम को भी बेस के उपर फिट कर देते हैं तो सर्कुट डाइग्राम के हल्फ से हम इसके कनेक्शन्स कर लेते हैं कि बाइब को भी बाइब कर देते हैं कि अपर हुआ घ्ट जाएब डाइग्राइओ उल्स्वाग्राइब लग्राइब झाल झाल तो लीजे हमारा रोबोटी काम तयार है तो चले इसे चेक कर लेते हैं मैं इसे यूएस्बी त्रू पावर दे रहा हूँ झाल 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 कर दो